आपको सीधा लेचलते हैं लखनौ जहांपर सीम योगिया आदितनात एक कारिक्रम में मौजूद हैं संबोदित कर रहे हैं इसमानों की संब्रदी हो या युवाओं की स्वावलंभन का कारिया बिना भेद भाव के पुरे देश के अंदर प्रते एक नागरिक को पांस लाक रुपे सालाना स्वास्ते बीमा की योजना युश्मान भारत की हो या फिर देश के इंदर अलग-अलग तपके में अलग-अलग समाज में सभी वरकों को समाहित करते हुए की जाने वाली केंदर और विफिन राज्य सरकारों की गोश्णाएं पंडित दिन जालो पारत है कि अंतोद है कि उस संकल्प के साथ ही जुड़ती भी दिखाई देती है आज जब उनकी पूर्णे तिथी कि सायुजन में हम लखनों महानगर में जुड़े हैं हम सब को इस बारे में ध्यान रखना होगा कि लोक तंद्र में एक सद जो लोक कल्यानकारी सद होता है जब सासन की योजनाएं बिना जाती बिना मर्व बिना मज़भ बिना छेत्र बिना भासा देखे पैदान पर बेठे वी बेक्ति तक बिना भेत्भाव की पहुँँच सके और ये बात 1950 और 1960 के दसक में पढ़ने दिन्द्यारुपाद ध्याजी ने भारतिय राजनीती उनका ये दर्शन उस समय भी उत्ता ही प्रासंगिक दिखता था जितना आज इसका महत्व भारतिय राजनीती में बना हुआ है आज उनकी स्पावन वोने थी थी कि आउसर पर मैं उन्हें प्रदेश स्वास्यों की और से कोठी कोठी नमन करता हूँ उनकी प्रती बिनम्बर सर्धांजली बेक्त करता हूँ आज जब हम लोग इस कारिक्रम के साथ जुड़े हैं मेरा सोभग्य है कि कल्से में वारानसी में था और वारानसी की मुगल सराय में जिसका नाम परिवर्टित करकी पंडित दिन्द्यालोपाद्ध्याय नगर कर दिया गया है वहाँ पर उनका एक भव्य समारक का निर्मान कार्य अंतिम चर्णों में चला है और सोला फरवरी को आधनिय प्रधानमंत्री जी उस भव्य समारक का लोकारपन का कारे भी करेंगे जहां पर पंडित जी की 63 फुट उची प्रफिमा और उनका एकात्म मानोबाद और अंतोदै की प्रति उनकी भावनाई क्या थी उनका दर्शन था उसको बहुत अच्छे धंग से वहां पर उनके समारक के माद्यम से केरने का प्रयास हुआ है इसका लोकारपन प्रधानमंत्री जी के द्वारा होगा मुझे वहां कल उनके इस कारेक्रम में भागेदार बनने और अन्य कारेक्रमों के साथ जोडने के बाद आज मुझे लखनों के इस कारेक्रम में आने का उसर प्रप्त हुआ मैं पुरे प्रधेश वास्यों की और से पार्टी के प्रतिक कारेकरता की और से कि पंडित दिन्द यालोपात ध्याजी के से चनों मेरे कोठी-कोठी नमन करते हैं। अपने लोक कल्यानकारी और राष्ट कल्यानकारी योजनाओं के साथ अपने आपको जोड़ेगा आप सबकी प्रति मेरे शुपकामनाएं धन्यवाद चाहिं।